लुका रचित सुसमचार अध्याए एक इसलिए कि बहुतों ने उन बातों का जो हमारे बीच में बीती हैं, इतिहास लिखने में हाथ लगाया है, जैसा कि उन्होंने जो पहले ही से इन बातों के देखने वाले और वचन के सेवक थे, हम तक पहुँचाया। इसलिए हे श्रिमान थियुफिलस, मुझे भी ये उचित मालुम हुआ कि उन सब बातों का संपूर्ण हाल आरम से ठीक ठीक जाच करके उन्हें तेरे लिए क्रमानुसार लिखों, कि तु यह जान ले कि वे बातें जिनकी तुने शिक्षा पाई है, कैसी अटल हैं। यहुदियों के राजा हेरुदेश के समय, अभिहा के दल में जकरिया नाम का एक याजक था, और उसकी पतनी हारून के वंश की थी, जिसका नाम इली शिबा था, और वे दोनों परमेश्वर के सामने धर्मी थे, और प्रभु की सारी आग्याओं और विधियों पर निर्द प्रोष चलने वाले थे, उनके कोई भी संतान ना थी, क्योंकि इली शिबा बांज थी, और वे दोनों बूरे थे, जब वे अपने दल की पारी पर परमेश्वर के सामने याजक का काम करता था, तो याजकों की रिती के अनुसार उसके नाम पर चिठी निकली, कि प्रभु क मंदिर में जाकर धूप जलाए, और धूप जलाने के समय, लोगों की सारी मंदली बाहर प्रार्थना कर रही थी, कि प्रभु का एक स्वर्गदूत, धूप की वेदी की दाहिनी और खड़ा हुआ, उसको दिखाई दिया, और जकर्या देखकर घबराया, और उस पर बड़ भैचा गया, परंतु स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे जकर्या, भैभीत नहो, क्योंकि तेरी प्रार्थना सुन ली गई है, और तेरी पतनी इलिशिबा से तेरे लिए एक पुत्र उत्पन होगा, और तू उसका नाम युहन्ना रखना, और तुझे आनंद और हर्ष होगा और बहुत लोग उसके जन्म के कारण आनंदित होंगे, क्योंकि वे प्रभू के सामने महान होगा, और दाखरस और मदिरा कभी ना पिएगा, और अपनी माता के गर्भी से पवित्र आत्मा से परपूर्ण हो जाएगा, और इस्रालियों में से बहुतेरों को उनके और फेरेगा, वे एलिया की आत्मा और सामर्त में होकर उसके आगे आगे चलेगा, कि पित्रों का मन लड़के बालों की और फेर दे, और आग्या ना मानने वालों को धर्मियों की समझ पर लाए, और प्रभु के लिए एक योग्य प्रजा तयार करे, जकरिया ने स्वर्ग कि मैं जिब्राईल हूँ, जो परमेश्वर के सामने खड़ा रहता हूँ, और मैं तुझ से बातने करने, और तुझे यह सुसमचार सुनाने को भेजा गया हूँ, और देख, जिस दिन तक ये बातें पूरी ना हो ले, उस दिन तक तु मौन रहेगा, और बोल न सकेगा, इ उसे मंदिर में ऐसी देर क्यों लगी, जब वे बाहर आया, तो उनसे बोल न सका, सुवे जान गए, कि उसने मंदिर में कोई दर्शन पाया है, और वे उनसे संकेत करता रहा, और गूंगा रह गया, जब उसकी सेवा के दिन पूरे हुए, तो वे अपने घर चला गया, इन मनुश्यों में मेरा अपमान दूर करने के लिए, प्रभू ने इन दिनों में क्रपा दर्श्टी करके मेरे लिए ऐसा किया है, छटवे महिने में परमेश्वर की ओर से, जिब्राईल स्वर्गदूत गलील के नासरत नगर में एक कुवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंग बर इश्वर का अनुग्रह हुआ है, प्रभू तेरे साथ है। वे उस वचन से बहुत खबरा गई, और सोचन लगी कि यह किस प्रकार का अभिवादन है। स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे मरियम, भैभीत न हो, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह तुझ पर हुआ है, औ और देख, तु गर्भवती होगी, और तेरे एक पुत्र उत्पन होगा, तु उत्ता नाम यीशु रखना, वे महान होगा, और परमपरधान का पुत्र कहलाएगा, और प्रभू परमेश्वर उसके पिता दावूत का सिहासन उसको देगा, और वे याकूब के घराने पर स्वर्गदूत से कहा, यह क्यों कर होगा, मैं तो पुरुष को जानती ही नहीं, स्वर्गदूत ने उसको उतर दिया, कि पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा, और परमपरदान की सामर्थ तुझ पर छाय करेगी, इसलिए वे है पवित्र जो उत्पन होने वाला है, परमे वचन परमेश्वर की ओर से होता है, वह प्रभाव रहित नहीं होता, मरियम ने कहा, देख, मैं प्रभू की दासी हूँ, मुझे तेरे वचन के उन्मसार हो, तब स्वर्गदूत उसके पास से चला गया, उन दिनों में मरियम उठकर शीगर ही, पहाली देश में यहुदा के एक नगर को गई, और जकरिया के घर में जाकर इली शिबा को नमस्कार किया, जोहीं इली शिबा ने मरियम का नमस्कार सुना, त्योहीं बच्चा उसके पेट में उचला, और इली शिबा पवित्रात्म से परिपूर्ण हो गई, और उसने बड़े शब्द से पुकार कर कहा तूस्त्रियों में धन्य है और तेरे पेट का फल धन्य है और यह अनुग्र मुझे कहां से हुआ कि मेरे प्रभू की माता मेरे पास आई और देख जोही तेरे नमस्कार का शब्द मेरे कानों में पड़ा त्योही बच्चा मेरे पेट में आनन्द से उचल पड़ा और धन्य ह वह है जिसने विश्वास किया कि जो बातें प्रभु की ओर से उससे कही गई वे पूरी होंगी। उसका नाम पवित्र है और उसकी दया उन पर जो उससे डरते हैं पीली से पीली तक बनी रहती है। कि अपनी उस दया को समरण करे जो इबराहीम और उसके वंश पर सदा रहेगी। जैसा उसने हमारे बाप दादों से कहा था। मरियम लगभग तीन महिने उसके साथ रहकर अपने घर लोट गई। तब इलिशिबा के जनने का समय पूरा हुआ और वह पुत्र जनी। उसके पडोसियों और कुटुम्बियों ने यह सुनकर कि प्रभु ने उस पर बड़ी दिया की है उसके साथ आनंदित हुए। और ऐसा हुआ कि आठवे दिन वे बालत का खतना करने आए और उसका नाम उसके पिता के नाम पर जकरियाह रखने लगे। और उसकी माता ने उत्तर दिया कि नहीं बरन उसका नाम यहनना रखा जाए। और उन्होंने उससे कहा तेरे कुटुम में किसी का यह नाम नहीं। तब उन्होंने उसके पिता से संकेत करके पूछा कि तू उसका नाम क्या रखना चायता है। और उसने लिखने की पट्टी का धन्यवात करने लगा, और उसके आसपास के सब रहने वालों पर भैचा गया, और उन सब बातों की चर्चा यहूदिया के सारे पहाडी देश में फैल गई, और सब सुनने वालों ने अपने अपने मन में विचार करके कहा, यह बालक कैसा होगा, क्योंकि प्रभू का हाथ उसके साथ था, और उसका पिता जकरिहा, पवित्र आत्मा से परपून हो गया, और भविषद्वानी करने लगा, कि प्रभू इसराइल का परमेश्वर धन्य हो, कि उसने अपने लोगों पर द्रस्टी की, और उनका छुटकारा किया है, और अपने सेवक दाउत के घराने म हमारे लिए एक उध्धार का सींग निकाला, जैसे उसने अपने पवित्र भविषद्वत्ताओं के द्वारा, जो जगत के आदी से होते आए हैं, कहा था, अर्थात हमारे शत्रों से, और हमारे सब बैरियों के हाथ से हमारा उध्धार किया है, कि हमारे बाप दादों पर दिया करके अपनी पवित्र वाच्चा का स्मरण करे, और वह शपत, जो उसने हमारे पिता इबराहीम से खाई थी, कि वह हमें यह देगा, कि हम अपने शत्रों के हाथ से छूट कर, उसके सामने पवित्रता और धर्मिक्ता से जीवन भर निडर रहकर उसकी सेवा करते रहें और तू हे बालक परमपरधान का भविश्व दक्ता कहलाएगा, क्योंकि तू प्रभू के मार्ग तयार करने के लिए उसके आगे आगे चलेगा, कि उसके लोगों को उध्धार का ज्यान दे, जो उनके पापों की ख्षमा से प्राप्त होता है, यह हमारे परमेश्वर की उ और हमारे पाउं को कुशल के मार्ग में सीधे चलाए, और वह बालक बढ़ता और आत्मा में बलवंत होता गया, और इस्राइल पर प्रगट होने के दिन तक जंगलों में रहा.